बच्चो आज मैं आपको आपके संस्कृत का सस्थ पाठ शिक्स्थ चैप्टर ये पढ़ाऊंगे पाठ का सिर्षक है बालकह कंदुकेन क्रिडती करण कारक तृतिया विभक्ती तो इस पार्ट में आप तृतिया विभक्ती जो की करण कारक होता है उसके बारे में पढ़ेंगे सबसे पहले देखिए कि करण कारक किसको कहते है जिसकी सहायता से कार्य संपन्न होता है वह करण कारक कहलाता है करण कारक में तृतिया विभक्ती होती है इसका चिन से और के द्वारा होता है परिभासा में क्या कहा गया परिभासा में यही कहा गया कि कोई कार्य कोई क्रिया जिसकी सहायता से संपन्न होता है अर्थात पूरा होता है उसी को कहा जाता है करण कारक एक एक्जाम्पल देखके समझे आप जैसे उधारन के तौर पर आप इस वाक्य को लीजिए बालक गेंद से खेलता है कारे कौन सा हो रहा है, क्रिया कौन सी हो रही है खेलता है और ये क्रिया जो है, वो किसकी सहायता से पूरी हो रही है तो गेंद की सहायता से ये कार्य पूरा हो रहा है ठीक है? तो यहाँ जिसकी सहायता से कार्य पूरा हो रहा है उसी को कहा जाएगा करण कारक वही होगा करण कारक और देखें यहाँ पर इसका चिन से भी आया है तो गेंद से जो है वह है करण कारक अब तृतिया में गेंद शब्द का सब्द रूप अगर आप देखिएगा तो सब्द होंगे कंदुकेन, कंदुका भ्याम, कंदुके एक वचन, दुई वचन, बहुवचन और चुकि गेंद एक है इसलिए एक वचन का सब्द कंदुकेन, गेंद से के लिए हम प्रयोग करेंगे तो इस तरह से इस वाक्य का अनुवाद हो जाएगा बालकह कंदुकेन, क्रिड़ती बालक गेंद से खेलता है ठीक अगला वाक्ये बालकह कंदुकेन, क्रिड़नती बालक बहुत सारे हैं बालक गेंद से खेलते हैं अगला वाक्य विवेक कलमेन लेखम लिखती विवेक कलम से लेख लिखता है सह कलमेन लेखम लिखती वह कलम से लेख लिखता है अगला वाक्य अहम नेत्रा भ्याम पश्यामी देखो आखें हम जो हम जिन आखों से देखते हैं वे आखें हैं दो इसलिए यहाँ पर दुई वचन का शब्द प्रयोग में आया है दुई वचन नेत्रा भ्याम मैं आखों से देखता हूँ अहम चरणा भ्याम चलामी मैं पैरों से चलता हूँ आगे पुत्र जनकेन सह आपनम गच्छती यह हो गया पुत्र जनक के साथ मतलब पिता के साथ बाजार जाता है यहाँ एक चीज़ द्यान रहे कि सह सह संस्कृत का ये शब्द है इसका अर्थ हिंदी में होता है साथ लेकिन यहाँ पर एक संस्कृत का नियम लगू होता है कि ये सह सब्द जिसके साथ जुड़ा होता है उसमें तृत्या विवक्ति होती है जैसे पिता के साथ तो साथ सब्द सह सब्द किसके साथ जुड़ा है पिता के साथ इसलिए पिता में तृत्या विभक्ती हो जाएगी और इसका मीनिंग होगा पुत्र पिता के साथ बाजार जाता है अगला वाक्य माला कारह माला कारह जलेन व्रिक्षान सिंचती माली जल से पानी से व्रिक्षों को सीचता है गज़ सुन्लेन शाखा त्रोटियती मतलब हाथी सूर से डालियों को तोड़ता है सिशु कृड़नकै क्रिड़ती क्रिड़नकै इसमें बहुवचन है ठीक है ये बहुवचन है त्रित्या का और इसलिए इसका अर्थ हो जाएगा सिशु खिलोनों से खेलता है अगला है बालकाह परिश्रमेन पठंती बालक परिश्रम से पढ़ते हैं राधा सीतया स संभाषनम करोती राधा सीता के साथ या सीता जो है त्रित्या है लता की तरफ सीता का रूप चलता है इसलिए हो गया सीतया राधा सीता के साथ बादचीत करती है अक्षय बस यानेन विद्यालयम गच्छती यानेन किसी भी वाहन को कहा जाता है, किसी गाड़ी को कहा जाता है और इसलिए बस यान सब्द का प्रयोग हुआ है अक्षय बस से स्कूल या विद्यालय जाता है तत्र सह परिश्रमेन पठती वहाँ वह परिश्रम से पड़ता है सह मित्रे सह वह मित्रों के साथ संभाशनम अपी करोती बात चीत भी करता है अगला है दूर विक्षनेन सह दूर विक्षनेन खेलं पस्यती वह इसका दूर विक्षनेन मतलब दूर दर्शन से की भी से दूर विक्षनेन का मतलब होता है दूर दर्शन से वह दूर दर्शन से खेल देखता है संगनकेन स्वकार्यम अपी करोती संगनक कहा जाता है कंप्यूटर को तो संगनक से कंप्यूटर से अपना काम भी करता है तो यहाँ पर आपका इस पार्ट का हिंदी अनुवाद समाप्त हो गया यह अनुवाद आप वीडियो से सुनिए और जो PDF में इसका अनुवाद मैं आपको भेजूंगी उसे आप अपनी संस्कृत की कॉपी में लिख लीजेगा